सोलह बागी विधायकों के अयोग्यता पर फैसले में स्पीकर राहुल नार्वेकर ने उद्धव गुट को बड़ा झटका दिया है। अपने फैसले में उन्होंने शिवसेना प्रमुख के अधिकार पर ही सवाल उठा दिया। उन्होंने फैसले के लिए शिवसेना के राष्ट्रीय कार्यकारिणी को तरजीह दी। उन्होंने कहा कि दो हज़ार अठारह का लीडरशिप स्ट्रक्चर मान्य नहीं है। शिवसेना की उन्नीस सौ निन्यानवे के संविधान के मुताबिक असली शिवसेना का फैसला किया गया। इसके हिसाब से पार्टी में राष्ट्रीय कार्यकारिणी सर्वोपरि है। शिवसेना प्रमुख को भी राष्ट्रीय कार्यकारिणी से ही पावर मिलती है। उद्धव का नेतृत्व पार्टी के संविधान के मुताबिक नहीं है। यूबीटी गुट के दलील में दम नहीं है। एकनाथ शिंदे को पार्टी विधायक दल के नेता के पद से हटाने का हक उद्धव ठाकरे के पास नहीं था। विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर ने कहा कि उद्धव ठाकरे अकेले निर्णय नहीं ले सकते थे। उन्होंने कहा कि नेता के पद से एकनाथ शिंदे को हटाना गलत था। उन्होंने आगे कहा कि संविधान के मुताबिक भी वह नहीं हटा सकते थे। वहीं स्पीकर नार्वेकर ने कहा कि पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक नहीं बुलाई गई थी। उन्होंने कहा कि शिंदे को हटाने का फैसला सिर्फ कार्यकारिणी ही कर सकती है। असली शिवसेना कौन है? शिवसेना का उन्नीस सौ निन्यानवे का संविधान ही मान्य है। चुनाव आयोग के रिकॉर्ड में ही शिंदे गुट ही असली शिवसेना है। शिवसेना यूबीटी ने पार्टी का संविधान पेश नहीं किया है। इक्कीस जून दो हज़ार बाईस को जो हुआ उसे समझना होगा। शिवसेना के दोनों गुट असली होने का दावा कर रहे हैं। चुनाव आयोग के रिकॉर्ड में दिए गए शिवसेना का नेतृत्व स्ट्रक्चर के आधार पर फैसला लिया गया। दो हज़ार तेरह के बाद से शिवसेना का चुनाव नहीं हुए, इसीलिए उन्नीस सौ निन्यानवे के संविधान को मान्य किया गया है। दो हज़ार अठारह का संविधान संशोधन मान्य नहीं है। मेरा अधिकार क्षेत्र सीमित है, चुनाव आयोग के रिकॉर्ड से आगे नहीं जा सकता। बता दें कि शिंदे गुट की याचिका पर पहले सुनवाई करते हुए स्पीकर ने कहा कि कौन असली शिवसेना है, इसका फैसला शिवसेना के संविधान और व्हिप के आधार पर किया गया। इसी आधार पर ही अयोग्यता पर भी फैसला किया। शिवसेना के संविधान पर दोनों पक्षों पर भरोसा जताया है। संशोधित संविधान चुनाव आयोग के रिकॉर्ड में नहीं है। शिवसेना का उन्नीस सौ निन्यानवे का संविधान ही मान्य है। वहीं स्पीकर राहुल नार्वेकर ने अपना फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट का आभार जताया। उन्होंने कहा कि कोर्ट ने हमें दिशा निर्देश दिए। मेरे पास छह समूहों के तौर पर याचिका आई, इसलिए वह हर ग्रुप के हिसाब से फैसला दे रहे हैं। बता दें कि स्पीकर राहुल नार्वेकर अपनी लीगल टीम के साथ फैसले की टिप्पणियों पर चर्चा कर रहे थे, इस कारण फैसले में देरी हुई। उधर फैसले से पहले सीएम शिंदे ने हिंगोली में कहा कि हमारे साथ बाला साहेब ठाकरे का आशीर्वाद है, पार्टी के पास धनुष बाड़ी है। Video desk N B T online.